सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिष शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुरुवात करते हैं आज के सुवेचार सी किसे अच्छे काम की सुरुवात के लिए, कोई भी वक्त तब बुरा नहीं होता, कुछ कर गुजरने के लिए मौसम नहीं, मन चाहिए, साधन सभी जुट जाएंगे, संकल्प का धन चाहिए अच्छे व्यक्ति के सांथ संबन उस गन्ने के समान है, जिसे आप तोड़ो, मडोरो या काटो, आपको उसे मीठर रस ही मिलीगा आज का पंचांग, 13 फर्वरी 2020, दिन गुरुवार, फागोन मास के क्रिश्न पक्ष की पंश्मी तिथी, रातरी आड़ बच कर 45 मिलड तक रहेगी, इसके उपरान सश्टी तिथी प्रारम हो जाएगी हश्त नामक नक्षात्र, सुबह 9 बच कर 25 मिलड तक रहेगी, इसके उपरान चीत्र नक्षात्र प्रारम हो जाएगी आज का राहुकाल, अर्थात, असुपसम में, दोपहर 1 बच कर 58 मिलड सी, तीन बच कर 20 मिलड तक रहेगा आज का भी जीत महुरत, अर्थात, सुपसम में, दोपहर 12 बच कर 14 मिलड सी, 12 बच कर 57 मिलड तक रहेगा आज चंद्रमा कन्य रासी पर, रात 8 बच कर 23 मिलड तक रहेगी, इसके उपरान तुला रासी पर संशार करेगी और आश्योरिय मकर राशी पर, दोपहर 3 बच कर 18 मिलड तक रहेगी, इसके उपरान कुम रासी पर संशार करेगी इसमें आप अपने जीवन की रा को रहश्य में मैसूस कर सकते हैं, एक अलगाव या छोटी यात्रा की भी शंभावना है नय आश्योरिय आपकी प्रतिक्षा कर रही हैं लेकिन इस पल का लक्ष आत्मनी रिक्षन और आराम होना चाहिए आगे बढ़ने से पहले नईना लेने के लिए समय निकालने, आज आज आप बहुत कुछ हासिल करेंगी जल्दबाजी में अपना नुक्षान ना हो इसलिए अपनी ध्यान को केंदित करें अपने करीबी लोगों की सला को माने क्योंकि यह सला आपकी मदद कर शकती है अपने व्यक्तित्व, उष्षा और द्रेश अंकल पर से सब का दिल आप जीत लेंगी जो लोग अपनी सोच नहीं बदल सकते वे कुछ नहीं बदल सकते एक नहीं परिवेश में प्रवेश करने से आपको राजनीतिक कला से बचने का मौका मिलेगा इस समय आप अपने आसपास के लोगों पर अधिक ध्यान दे सकती हैं और अधिक सहज मैसूस का शक्ती है आपको कुछ आवश्चक वित्ती योशनायव बनानी की भी आवशकता है आज का दिन दिलचस्प रहेगा किसे नहीं वैक्ती से मुलकात होगी जिससे भविश्य में अच्छा संबंद स्थापे थूंगे पर इस सेते जल्दी ही अनुकूल हो जाएगी बेती बातों को अत्यधिक परशान ना होने दिजीवन में जो गती हिंता आ गई थी वह जल्दी ही दूर होगी शोधान्या कोई भी बड़ी खरिदारी से पहले अपने पार्टनार या करीबी साथी से बात कर ले और किसी कानूनी अनुबंद को करने से पहले उसे अच्छे से पढ़ी अभी उन नीजी बातों को नीजी ही रखे जिने आप किसी से भी बाटना नहीं शाहती और अपने असुरक्षा को किसी अन्ये के साथ साजहना करी लव लाइफ की बात करे तू आप अपने जीवन से संतुष्ट हैं और अपने साथी के साथ इस शड़न का आनंद उठा सकती हैं मिलने वाले उशरों को अपने हाथ से ना जाने दी खास का जब बात रोमैंस्या अंतरंगता की हो प्रियजनों के सलापर ध्यान दे क्योंकि आपको इसकी सकत चवरत है आज अप अपने लवड से अपने शपनों के बारे में चर्शा करेंगी आपके रिस्ते बता रही है कि समय के साथ आपका रिस्ता गहरा होता जाएगा करियर की बात करे तू अभी काम में आपको किसी शमश्या का सामना करना पड़ेगा अपने कारे के संचार, प्रशार और विक्री प्रस्तूतिय के लिए आज के दिन अच्छा नहीं है बिशनेस पार्टनर के परिवार के साथ समय बिता कर आप कुछ नया सीखेंगे इस चरण में छोटी यात्राओं की भी संभावना है अच्छा आपको अपना काम संगीत की तरह लग सकता है और या आपको मिर रही सफलता के कारन है सेहत की बात करे तू अच्छा आपके मन में अलग-अलग तरह सी वयाम करने के तरीके गूमेंगी जोगिंग और वजन उठाने में आपका उश्या नहीं बढ़ीगा क्योंना आप कुछ अलग करें आप तैरने जा सकते ही या फिर अपने दोस्तों के साथ कोई खेल भी खेल सकती है अगर आपको इन सब में दिल्चस्पी हो और मचा आय तू या आपके लिए बहुत अच्छा होगा आज का उपाए आज अपके लिए के व्रिक्ष की पूछा करें जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रही आपका दें शुब हो